नमस्कार दोस्तों, दूसरों को गोदी मीडिया कहने वाले जर्नलिस्ट कितने बायस्ड हैं, इसका एक उदाहरण मैं आज आपको देने जा रहा हूं। देखिए, पश्चिम बंगाल में चुनाव के बाद हिंसा हुई। उस हिंसा को लेकर बीजेपी वालों ने हाय तौबा मचाई और अपना प्रतिनिधिमंडल वहां पर भेजा, उनका भी विरोध किया गया। इसके अलावा वहां के राज्यपाल जगदीप धनखड़ ने आम लोगों के बीच जाकर जिन लोगों को हिंसा का शिकार बनाया गया उन लोगों से संपर्क किया गया, उन लोगों से बातचीत की गई। इसको उस मीडिया ने बिल्कुल भी नहीं दिखाया जो दूसरों को गोदी मीडिया कहता है। इस मीडिया ने एक अपना स्टैंड बनाकर रखा और उनका स्टैंड ये था कि तृणमूल कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने चुनाव के बाद हिंसा जो की है और बीजेपी वालों की धुनाई की है, उससे वो लोग संतुष्ट हैं। उनका मानना था कि इन लोगों का यही इलाज होना चाहिए और इसीलिए इस मीडिया ने, जो खुद को बहुत इंटेलेक्चुअल और न्यूट्रल समझता है, उसने इसको बिल्कुल भी हाईलाइट नहीं किया और ये मुद्दा ठंडे बस्ते में चला गया। बीजेपी वालों ने जितना हाय तौबा करना था कर ली। बीजेपी वालों के हाथ में इससे ज़्यादा कुछ नहीं है कि सीबीआई का प्रेशर बनाकर वहाँ के तीन चार मंत्रियों को उन्होंने अंदर बंद करा दिया और जो अभी अंदर बंद ही रहने वाले हैं फ़िलहाल। दूसरी ओर कोई भी व्यक्ति, अगर कोई सामाजिक व्यक्ति किसी सोशल मीडिया मीडिया प्लेटफार्म पर कोई सेलिब्रिटी या कोई भी नामचीन हस्ती प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अगर तारीफ़ करता है तो उसको एक भक्त का टैग डिक्लेयर कर दिया जाता है। जैसे कि कंगना रनौत हैं, मधुर भंडारकर हैं, अनुपम खेर हैं। इन सब लोगों ने कई बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का खुलकर समर्थन किया है सोशल मीडिया मंचों पर, तो इन पर ठप्पा लगा दिया गया है इस इंटेलेक्चुअल मीडिया द्वारा कि ये सब लोग प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के भक्त हैं। लेकिन अभी एक रिसेंट दो तीन वाक़ये ऐसे हुए हैं जिन्हें लेकर इस तथाकथित इंटेलेक्चुअल मीडिया और तथाकथित इस न्यूट्रल मीडिया का चेहरा पूरी तरह से बेनकाब हुआ है। हुआ क्या है, मैं दो इंसिडेंट आपको आज इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहा हूं। मैंने अपने लाइव शो आज रात का शो में 21 मई की रात को भी इस मुद्दे को डिस्कस किया था, लेकिन इस पर एक थोड़ा सा डेवलपमेंट हुआ है, इसलिए इस मुद्दे को इसमें मैं दोबारा आज इंक्लूड कर रहा हूं। आपको ध्यान होगा कि 21 मई को पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय राजीव गांधी की पुण्यतिथि थी और उस दिन सलमान खुर्शीद ने एक ट्वीट किया था और सलमान खुर्शीद ने उस ट्वीट में राहुल गांधी और राजीव गांधी दोनों की फ़ोटो लगाई थी और उस पर उन्होंने लिखा the once and future king of democracy, यानी कि एक बार के और भविष्य के लोकतंत्र के राजा। उन्होंने ये कहकर ये फ़ोटो ट्वीट की थी। उनका राजीव गांधी को श्रद्धांजलि देने का यही सबसे बेस्ट तरीका था कि उनके बेटे राहुल गांधी की पूरी चापलूसी कर ली जाए। सलमान खुर्शीद की इमेज इमेज वैसे भी पार्टी में यही है कि ये भले ही सुप्रीम कोर्ट के बड़े लॉयर हों, लेकिन गांधी नेहरू फैमिली के ये लॉयल हैं और उनके प्रति वफादारी निभाने में ये कभी भी चूकते नहीं हैं। देखिए, जो ग्रुप 23 माला मामला हुआ था जिसमें कांग्रेस के भीतर लोकतंत्र की बात कही गई थी, उसमें ये शामिल नहीं थे। उस letter पर इन्होंने साइन नहीं किए थे, क्योंकि इनका मानना था कि कांग्रेस में असली लोकतंत्र वही है जिसमें राहुल गांधी पार्टी के अध्यक्ष बने। और उनके 21 मई के उस ट्वीट ने ये साफ कर दिया कि वो ये चाहते हैं कि राहुल गांधी फिर से पार्टी का कमान संभाल लें और आने वाले समय में अगर मौका मिले तो प्रधानमंत्री भी बनने से पीछे ना हटें। उन्होंने अपनी कांग्रेस के सबसे बड़े परिवार गांधी नेहरू परिवार के प्रति वफादारी उस ट्वीट से साबित कर दी। उसे लेकर उन्हें आलोचनाओं का सामना करना पड़ा। अब जाहिर है आलोचना तो करेंगे बीजेपी वाले ही। केंद्रीय मंत्री रहे पहले राज्यवर्धन राठौड़ ने ट्वीट किया कि सर ये आप क्या कह रहे हैं, एक ही ट्वीट में डेमोक्रेसी भी और राजा भी, ये कैसे संभव है? डेमोक्रेसी में तो राजा नहीं होते हैं। इसके अलावा किरण रिजिजू जो इस समय खेल मंत्री हैं, उन्होंने भी एक ट्वीट करके उस पर व्यंग कसा, लेकिन किसी भी मीडिया ने इस बात को गौर नहीं किया। उनका कहना था ठीक है, सलमान खुर्शीद ने जो कह दिया वही सही है और ये राहुल गांधी तो हैं ही भविष्य के राजा। ये मानते हुए इस तथाकथित न्यूट्रल मीडिया ने इस पर कोई न्यूज़ नहीं चलाई। अखबारों में भी ये छोटी मोटी छपकर ख़त्म हो गई। चलिए खैर, इन लोगों को तो सब लोगों ने मान लिया कि बीजेपी वाले हैं, ये तो ये ऐसा कहेंगे ही। लेकिन इसी मुद्दे को लेकर 24 मई को जाने माने फिल्मकार, लेखक, गीतकार, शायर और राज्यसभा के सांसद रह चुके जावेद अख्तर ने एक ट्वीट किया, उसको भी इस मीडिया ने नज़रअंदाज कर दिया। हाँ, अगर जावेद अख्तर किसी चीज़ को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की आलोचना करते हैं या बीजेपी सरकार की आलोचना करते हैं, एनडीए सरकार के खिलाफ कुछ कहते हैं, तो उसे बड़ा बढ़ा चढ़ाकर प्रसारित किया जाता है और दिखाया जाता है कि देखिए जावेद अख्तर क्या कह रहे हैं, जावेद अख्तर एक बौद्धिक हैं और जावेद अख्तर ने इस मुद्दे पर क्या कहा है। लेकिन जावेद अख्तर ने सलमान खुर्शीद के इस ट्वीट पर जो कमेंट किया है उसे किसी ने नहीं छापा। एक दो अखबारों में मैंने छोटा मोटा छपा हुआ देखा है, दिल्ली के कुछ अखबारों में छपा हुआ देखा है छोटा मोटा। जावेद अख्तर ने सलमान खुर्शीद पर ज़बरदस्त प्रहार किया है। सलमान खुर्शीद के इस ट्वीट से जावेद अख्तर पूरी तरह असहमत है और उन्होंने उस पर प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए जो लिखा, इंग्लिश में उन्होंने लिखा, उसे मैं छोड़ देता हूँ, उसका हिंदी तर्जुमा आपको बताता हूँ। जावेद अख्तर ने लिखा, मिस्टर सलमान खुर्शीद, आपका विरोधाभास लोकतंत्र का राजा, इन्वर्टेड कोमा में लिखा, बेहद निराशाजनक है। राज, राहुल गांधी एक विपक्षी नेता के तौर पर स्वीकार्य हैं, लेकिन जो कोई भी उनके प्रधानमंत्री बनने का सपना देखता है वो नरेंद्र मोदी को हमेशा के लिए भारत का प्रधानमंत्री बनाए रखने की कोशिश कर रहा है। इससे पहले जावेद अख्तर ने बीजेपी के जो राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं उनको लेकर कई बार कमेंट्स किए हैं, दूसरे बीजेपी के नेताओं को लेकर भी वो कमेंट करते रहते हैं, उन्हें मीडिया ने खूब हाईलाइट करके छापा है। लेकिन जो सलमान खुर्शीद के ट्वीट को लेकर उन्होंने प्रतिक्रिया की, इसको ज़्यादा हाईलाइट नहीं किया गया। उन्होंने कहा अरे यार चलिए छोड़िए, इतना बड़ा मुद्दा नहीं है, लेकिन ये बहुत बड़ा मुद्दा है। सलमान खुर्शीद एक मुस्लिम लीडर हैं, कांग्रेस के पुराने नेता हैं, पूर्व केंद्रीय मंत्री हैं, गांधी नेहरू परिवार के सबसे करीबी इस समय माने जाते हैं। इसके अलावा वो कांग्रेस के उस धड़े से बिलोंग करते हैं जो राहुल गांधी को फिर से अध्यक्ष बनाने की मुहिम में लगा रहता है। दूसरी ओर जावेद अख्तर भी एक मुस्लिम हैं और राज्यसभा के मेंबर रह चुके हैं और राज्यसभा में कई उनकी तकरीरें क्रांतिकारी रही हैं और उन्होंने भारत माता की जय के नारे लगाकर और कई इस तरह की बातें कहकर, वंदे मातरम कहकर हल्ला मचा दिया था राज्यसभा में। और जावेद अख्तर को कम से कम एलिट क्लास की जो सोसाइटी है, जो मानती है कि निष्पक्ष मीडिया की बात को करती है, वो तो जावेद अख्तर को सराहती है, लेकिन किसी ने इस बारे में बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया कि आखिरकार जावेद अख्तर ने ऐसा कहा है तो उस पर चर्चा होनी चाहिए। इसके अलावा पश्चिम बंगाल में जो हिंसा हुई थी उसे भी लेकर मैं मीडिया के दोगलेपन को लेकर आपसे चर्चा करना चाहूँगा। जब ये हिंसा हो रही थी उस समय लिखा जा रहा था कि वहाँ पर हिंसा हुई, बीजेपी के कार्यकर्ता मारे गए, फलां हुआ, ढिमका हुआ, क्योंकि उस समय तक सरकार भी बनी नहीं थी और ममता बनर्जी ने शपथ भी ग्रहण नहीं की थी। ममता बनर्जी ने शपथ ग्रहण की, सारा का सारा मीडिया भूल गया कि वहाँ पर क्या हुआ था। उस पर कोई तवज्जो नहीं दी जा रही है कि वहाँ पर किन लोगों को मारा गया और जो लोग मारे गए उन लोगों के परिवारों की ममता बनर्जी की सरकार ने क्या सहायता दी, इस पर किसी का कोई फोकस नहीं है। लेकिन अभी कुछ और चीज़ें ऐसी हुई हैं जिन्हें भी इस मीडिया ने नज़रअंदाज कर दिया है। क्या देखिए, सेवानिवृत्त न्यायाधीशों, सिविल और पुलिस सेवाओं के वरिष्ठ अधिकारियों, राजदूतों और सशस्त्र बलों के वरिष्ठ अधिकारियों के एक मंच ने राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को पश्चिम बंगाल में हालिया राजनीतिक हिंसा को लेकर एक पत्र लिखा है और इसकी जांच की मांग करते हुए ये ज्ञापन में ये लिखा गया है कि इस मामले में राजनीतिक हिंसा से होने वाली नागरिक मौतें राज्य के कानून व व्यवस्था प्रवर्तन तंत्र की गंभीर चूक के परिणाम के रूप में समझी जानी चाहिए। राजनीतिक हिंसा लोकतांत्रिक मूल्यों का अभिशाप है। उन्होंने राष्ट्रपति के हस्तक्षेप की मांग करते हुए कहा कि पश्चिम बंगाल में चुनाव के बाद की हिंसा को भारतीय लोकतांत्रिक मूल्यों की जड़ों पर प्रहार करने की अनुमति नहीं देनी, दी जानी चाहिए। और उन्होंने ये कहा है कि सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज की निगरानी में एक विशेष जांच दल SIT बनाई जाए जो इसकी निष्पक्ष जांच कर सके। और इस ज्ञापन पर 146 सेवानिवृत्त अधिकारियों के हस्ताक्षर हैं, जिनमें से 17 न्यायाधीश हैं, तिरसठ नौकरशाह हैं, 10 राजदूत हैं और छप्पन सशस्त्र बलों के अधिकारी शामिल हैं। इस पर किसी ने कोई फोकस नहीं किया है। इसके अलावा लगभग 2000 महिला वकीलों ने भी एक पत्र लिखा है और वो पत्र उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के chief justice N V Ramana को लिखा है और उसमें बंगाल में हो रही राजनीतिक हिंसक घटनाओं का संज्ञान लेने की बात की है और कहा है कि सुप्रीम कोर्ट इस बारे में संज्ञान ले और इस मामले में विशेष टीम गठित करे और एक एफआईआर दर्ज करे। इस पर दो हज़ार तिरानवे महिलाओं ने, महिला वकीलों ने हस्ताक्षर किए हैं। इन खबरों को मीडिया ने बिल्कुल ही दबा दिया है। क्यों? अरे इसमें तो नरेंद्र मोदी का समर्थन हो रहा है, इसमें तो बीजेपी का समर्थन हो रहा है, इस तरह की बातों को कैसे दिखाया जा सकता है? ये सब जो लोग हैं निश्चित रूप से बीजेपी के वोटर रहे होंगे, बीजेपी के समर्थक रहे होंगे, इसलिए इस खबर को ज़्यादा महत्वपूर्ण इस तथाकथित मीडिया ने नहीं माना। हाँ, अगर इसके उलट हुआ होता कि कुछ ऐसे सेवानिवृत्त अधिकारियों ने या महिला वकीलों ने बीजेपी के किसी नेता के खिलाफ या बीजेपी के किसी राज्य में या उत्तर प्रदेश में योगी सरकार के खिलाफ ये पत्र लिखा होता कि यहाँ पर देखिए हिंसा हो रही है और विपक्षी दलों को मारा पीटा जा रहा है, उनके मुकदमे नहीं दर्ज करे जा रहे हैं, या कोविड काल को लेके ही कोई समस्या अगर लिखी गई होती तो उस पर रवीश कुमार अपना प्राइम टाइम का शो कर देते एक घंटे का और पूरी इस बात मुद्दे पर चर्चा कर देते कि देखिए इसमें किसने क्या कहा है, इतने अधिकारियों ने इस पर साइन किया है, इतने महिला वकीलों ने इस पर साइन किए हैं। लेकिन अब चूंकि ये सब चीज़ें एडवर्स हैं, विपरीत हैं, नरेंद्र मोदी के समर्थन में नज़र आ रही हैं, बीजेपी के समर्थन में बात कहती हुई नज़र आ रही हैं, तो इसलिए किसी ने नहीं लिखा। जावेद अख्तर का तो कम से कम कोट लेना चाहिए था रवीश कुमार को अपने कार्यक्रम में, जिसमें उन्होंने कहा है कि राहुल गांधी कभी प्रधानमंत्री नहीं बन सकते। उनका कहने का इस ट्वीट का लब्बोलुबाब यही है। अब इसे भी अगर रवीश कुमार नज़रअंदाज कर रहे हैं तो फिर वो निष्पक्ष पत्रकार नहीं है और मेरे मेरे हिसाब से वो दुनिया के सबसे बायस्ड और नकारात्मक पत्रकारिता करने वाले पत्रकार हैं।
इस मुद्दे पर आपसे चर्चा का मन था। आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगे, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें सोशल मीडिया के माध्यम से, व्हाट्सएप के माध्यम से, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें, क्योंकि मैं LIVE आता हूं अक्सर और रोज़ाना रात साढ़े दस बजे हम आज रात का शो करते हैं, जिस पर दिन भर की खबरों पर हम चर्चा करते हैं। उसमें आप भी भाग ले सकते हैं। देखते रहिए harsh ki baat LIVE। नमस्कार।
Hi, this is Zaara Khan और आप देख रहे हैं harsh ki baat। हर्ष जी एक बहुत ही अच्छे राइटर हैं, बहुत ही सीनियर जर्नलिस्ट हैं और उनका आर्टिकल पढ़ के हमेशा बहुत अच्छा लगता है because of the way he articulates them. So don't forget to share, like and subscribe to his channel and hit the bell icon.